हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। Sanskrit की आज की क्लास में हम सेकेंड चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, जो है संज्ञा और संज्ञा के भेद। इससे पहले वाली क्लास में हम आसपास की वस्तुओं के Sanskrit में नाम पढ़ चुके हैं। तो चलिए देखते हैं संज्ञा क्या होती है। किसी वस्तु, स्थान, प्राणी, गुण या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। बचपन से यही डेफिनेशन पढ़ती हुई आए हम लोग कि संज्ञा क्या होती है। किसी भी वस्तु का नाम हो गया, मेज, कुर्सी, कलम, ये सब। स्थान, कानपुर, आगरा, मुंबई, कलकत्ता, ये सारे क्या हैं, स्थान हो गए। प्राणी, राम, श्याम, मोहन, सीता, गीता, सारे क्या हैं, संज्ञा हैं। ठीक है। गुण, भाव, अच्छाई, बुराई, मिठास, खटास, सब संज्ञा हैं आपकी। ठीक है। Sanskrit में इसकी डेफिनेशन क्या होती है? संसारे व्यक्तेः जातीनां वस्तूनां स्थानानां भावानां च नामानि संज्ञा। व्यक्ति का नाम, जाति का नाम, वस्तु का नाम, स्थान का नाम और भाव के नाम को हम संज्ञा बोलते हैं। संसार में जितने भी व्यक्ति हैं, जितनी भी जाति हैं, वस्तु हैं, स्थान हैं, भाव, सभी हमारे संज्ञा कहलाते हैं। एग्जाम्पल देख लीजिए। वस्तु के नाम द्वारम, द्वारम ये द्वार होता है। पुस्तकम पुस्तक हो गई। कलम वही आपका पेन। चमसहा होती है चम्मच। चसका गिलास को बोलते हैं। कंदुकम गेंद को बोलते हैं Sanskrit में। ठीक है, हिंदी तो पता ही होगी सबको, Sanskrit मैंने इसलिए लिख दी कि शायद अगर कभी कंदुक शब्द आ जाए तो उसको ध्यान रखें कि ये गेंद होती है। ठीक है, स्थान के नाम देखिए, विद्यालय स्थान है, पुस्तकालय स्थान है, देवालय जहाँ देवताओं की आराधना की जाती है उसको देवालय बोलते हैं। उद्यानम बगीचा होता है, उद्यान। प्रदर्शनी जो मेला लगता है ना जहाँ पे, वही प्रदर्शनी बोली जाती है। आपड़ा ये आपका है बाजार, बाजार को Sanskrit में आपड़ा बोलते हैं। प्राणी के नाम देखिए, रामः राम प्राणी है, बालिकाः मयूरः शुकः, शुकः होता है तोता, ठीक है, मयूर होता है मोर। पितृ पिता, मातृ माता होती हैं, भ्रातः भाई को बोलते हैं, भगिनी बहन होती है। सब वस्तु सब प्राणी है ना, तो संज्ञा है ये। ठीक है, भाव में देखेंगे मधुर, मधुर जो मधुरम मीठा वाला मधुर, सौंदर्यम सुंदरता को बोला है, प्रेम तो प्रेम सभी जानते हैं, घृणा घृणा भी जानते हैं, और ईर्ष्या, ये सब क्या है, ये भाव होते हैं। ठीक है, तो वस्तु, स्थान, प्राणी, नाम जितने भी भाव हैं ये सब आपके संज्ञा कहलाते हैं। संज्ञा के भेद देखते हैं। संज्ञा के भेद, मुख्य भेद तो तीन होते हैं और दो आपके अन्य भेद होते हैं। तो तीन भेद कौन कौन से हैं? संज्ञा के तीन भेद हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। और जो अन्य दो भेद होते हैं संज्ञा के, वो जातिवाचक के ही पार्ट होते हैं, ठीक है। पहला है आपका समूहवाचक और दूसरा है द्रव्यवाचक, ठीक है। ये जातिवाचक में ही आते हैं। इंग्लिश में अगर इनके नाम देखने हैं तो व्यक्तिवाचक को बोलते हैं प्रॉपर नाउन, जातिवाचक को बोलते हैं कॉमन नाउन, और ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है, समूहवाचक कलेक्टिव नाउन, और ये आपका मटेरियल नाउन होता है, ठीक है। तो इंग्लिश में इनको इस तरीके से बोलते हैं। हिंदी में भी सेम आपके ऐसे ही डिवाइड किए गए हैं। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा को देखते हैं। व्यक्तिवाचक मतलब किसी विशेष व्यक्ति, विशेष प्राणी, विशेष स्थान, विशेष वस्तु का बोध होगा तो वही आपकी व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाएगी। प्रॉपर नाउन में क्या होता है, किसी स्पेशल चीज़ का निकलना चाहिए, ठीक है। तो जैसे आपका राम स्पेशल नाम हो गया ना, किसी का नाम ही होगा राम। रामायण पुस्तक है लेकिन वो भी स्पेशल किताब है, विशेष है, ठीक है। आगरा स्थान विशेष है, ठीक। अगर मैं आगरा की जगह शहर बोल दूं, नगर बोल दूं, तो वो आपका विशेष नहीं रह जाएगा, ठीक। गंगा नदियों में विशेष है ना, हाँ। भारत देशों में विशेष है, तो देश तो आपका कॉमन हो जाएगा यानी कि जाति में चला जाएगा, और जो आपका भारत है वो आपका प्रॉपर यानी कि व्यक्तिवाचक संज्ञा में आ जाएगा। सेंटेंस देखिए, रामः पुस्तकम पठति। अगर इस वाक्य में मैं आपसे संज्ञा शब्द पूछूं तो राम भी संज्ञा है, पुस्तक भी संज्ञा है, लेकिन अगर इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा की बात करें तो वो है राम। पुस्तक क्यों नहीं? क्योंकि पुस्तक तो बहुत सारी हो सकती है ना, गणित की पुस्तक हो गई, हिंदी की हो गई, इंग्लिश की हो गई, पुस्तक तो किसी की भी हो सकती है। रामायण भी एक पुस्तक है, महाभारत भी पुस्तक है, तो पुस्तक व्यक्तिवाचक नहीं होगी। अगर मैं यहाँ पर लगा दूँ, नेक्स्ट में देखिए रामायणम पठति, तो रामायण को पढ़ रहा है ना, तो यहाँ पर जो रामायण है वो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगी। लेकिन बालक, बालक भी संज्ञा है, लेकिन बालक को यहाँ पे व्यक्तिवाचक संज्ञा इसलिए नहीं बोलेंगे कि बालक तो कोई भी हो सकता है। राम भी बालक हो सकता है, मोहन नाम का कोई बालक हो सकता है, सोहन हो सकता है, श्याम हो सकता है, कोई भी बालक हो सकता है, ठीक है। तो बालक आपका जातिवाचक में चला जाएगा, ठीक है, इसमें नहीं आएगा, व्यक्तिवाचक में नहीं आएगा। नेक्स्ट है जातिवाचक संज्ञा। तो जातिवाचक संज्ञा के दो भेद अभी आप लोगों ने देखे थे ना, एक था समूहवाचक और एक था द्रव्यवाचक, ठीक है। तो अगर कोई जैसे कभी एग्जाम्पल में पूछा गया आपसे और वो समूहवाचक निकल रहा है और वहाँ पर ऑप्शन आपको समूहवाचक नहीं दिया है तो वो आपका जातिवाचक में चला जाएगा, ठीक है। तो जातिवाचक क्या होता है, जिस शब्द से किसी जाति के सभी प्राणियों का या सभी वस्तुओं का बोध होता है वही आपके जातिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे मनुष्य, कई सारे मनुष्य होते हैं ना, अलग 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 अलग, तो वही बालक, कई सारे बालक होंगे, उनमें से कोई एक अगर विशेष हो गया, किसी एक का नाम ले दिया हमने, जैसे मान लीजिए एक कक्षा है उसमें कई सारे बालक बैठे हुए हैं और बीच में से किसी ने चिल्लाया राम खड़े हो जाओ, तो राम जो नाम था ना वो विशेष हो गया, यानी कि वो व्यक्तिवाचक हो गया, और बालक क्या हो गए, जातिवाचक, ठीक है। नदी, नदी तो कोई भी हो सकती है, गंगा, यमुना, सरस्वती, कावेरी, गोदावरी, कोई भी नदी हो सकती है, ठीक है। तो नदी हो जाएगा जातिवाचक, और गंगा यमुना अगर नाम ले लें तो वो हो जाएगा व्यक्तिवाचक, ठीक है।
पर्वत, पर्वत तो कोई से ही पर्वत हो सकते हैं। हिमालय का नाम ले दूं तो वो क्या हो जाएगा? व्यक्तिवाचक, और पर्वत हो जाएगा जातिवाचक। वृक्ष कोई सा भी हो सकता है, आम का हो सकता है, बरगद का हो सकता है, ठीक है, तो वृक्ष भी जातिवाचक। नगर का भी बताया था, पशु पक्षी सब जातिवाचक हैं। अश्व, अब अच्छा कभी कभी कंफ्यूज होता है कि कुत्ता हम अगर बोल देते हैं तो वो जातिवाचक है या व्यक्तिवाचक। अब ऐसे भी देख लीजिए कि कुत्ते कई सारे होते हैं ना, गली में कई सारे कुत्ते घूम रहे हैं, और मान लीजिए हम अपने घर का कुत्ता लेके गए जिसका नाम टॉमी था, ठीक है, अब उन कई सारे कुत्तों में हम टॉमी को बुलाएंगे तो टॉमी ही आएगा, ठीक, तो जो टॉमी हो गया वो व्यक्तिवाचक हो जाएगा, लेकिन अगर हम कई सारे कुत्तों की बात कर दें तो वो वहाँ पर जातिवाचक हो जाएंगे। ऐसे ही आपका मित्र, मित्र आपका कोई मित्र, आपके मित्र का नाम कुछ और हो सकता है, किसी और के मित्र का नाम भी कुछ और हो सकता है, तो वहाँ पर अगर हम मित्र का नाम ले लें तो वो तो व्यक्तिवाचक हो जाएगा, और केवल हम मित्र बोल दें तो वो आपका जातिवाचक हो जाएगा, ठीक है। सेंटेंस देखिए, अहम विद्यालयम गच्छामि, तो जो विद्यालय शब्द है ये आपका क्या है? जातिवाचक है, ठीक है। वृक्षात फलम पतति, तो वृक्ष कोई सा भी हो सकता है, तो वृक्ष जो है वो जातिवाचक हो जाएगा। फलम आपका पदार्थवाचक होता है, ठीक है, लेकिन अगर इनडायरेक्टली वे की बात कर दें तो ये जातिवाचक में आ जाएगा, क्योंकि पदार्थवाचक आपका जातिवाचक का ही पार्ट है। रामः पुस्तकम पठति, ठीक है, राम तो नहीं होगा क्योंकि राम तो व्यक्तिवाचक है, विशेष नाम है। पुस्तकम यहाँ पे किसी स्पेशल बुक का नाम नहीं दिया है, तो जो पुस्तकम है आपका क्या हो जाएगा? जातिवाचक, ठीक है। नेक्स्ट है समूहवाचक यानी कि कलेक्टिव नाउन। तो इसमें क्या होता है, इंग्लिश में हमने पढ़ा भी है कि कलेक्शन होना चाहिए, एक ग्रुप होना चाहिए, समूह मतलब कई सारे व्यक्तियों का एक समूह जिसमें भिन्न भिन्न प्रकार के हों। तो जैसे इसकी डेफिनेशन होगी, जो किसी समुदाय या समूह का बोध कराते हैं समूहवाचक संज्ञा शब्द कहलाते हैं। जैसे सेना, आपकी सेना किसकी? सोल्जर का होती है ना ग्रुप, आर्मी जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो ऐसी कक्षा, कक्षा क्या है? बालक बालिकाओं दोनों का समूह होता है, यानी विद्यार्थियों का समूह होता है, ठीक है। दल, दल में भी कई सारे लोग आ सकते हैं, समूह तो हो ही गया। पुस्तकालय किसका होता है? पुस्तकों का समूह होता है, वहाँ पे पुस्तकें कई सारी होती हैं ना, तो जो ये पुस्तकालय हो जाएगा समूहवाचक हो जाएगा। मेला, सेना, सभा, सम्मेलन, संघ, ये सारे क्या हैं? समूहवाचक संज्ञा शब्द हैं, ठीक है। जो वहाँ जहाँ पर कलेक्शन है कई सारे लोगों का बोध होता है, ठीक। भीड़, भीड़ भी आपकी समूहवाचक में आती है, ठीक है। द्रव्यवाचक क्या होता है? जो शब्द किसी मतलब द्रव्य पदार्थ का बोध कराते, द्रव्य मीन्स होता है द्रव, पानी वाला द्रव्य नहीं, पदार्थ वाला द्रव्य। अगर द्रव्य कुछ इस तरीके से लिखा होगा तो वहाँ पर आपका पदार्थ का बोध होगा, जिनसे कुछ ना कुछ चीज़ें बनाई जा सकें।
जिनसे कुछ ना कुछ मटेरियल बनाया जा सके, ठीक है। द्रव्यवाचक उसी को बोलेंगे कि वे चीज़ें जिनसे कुछ ना कुछ बन सके। जैसे आपका दूध हो गया तो दूध से कुछ ना कुछ बनेगा, दही बन सकता है, पनीर बन सकता है, ठीक है। ऐसे ही सोना, सोने से क्या होगा, अंगूठी बन गई, हार बना दिया, ठीक है। तो ऐसे पदार्थ कहलाते हैं द्रव्यवाचक, ठीक है। पाषाण, पत्थर, मूर्तियाँ बनती हैं ना, पाषाण को हिंदी में पत्थर बोलते हैं। जल, पानी, दुग्ध तो दूध है ही, घृत, घृत होता है आपका घी, घृत बोलेंगे इसको, घृत होता है, इसकी हिंदी लिख लीजिए, इसको बोलते हैं घी। सुवर्णम होता है सोना, स्वर्ण बोलते हैं इसको, ठीक है। रजत होती है चांदी, ठीक है। शर्करा, चीनी, फल, ठीक। तो ये सारे आपके द्रव्यवाचक हैं जिनसे कोई ना कोई अन्य पदार्थ भी बनाया जा सके। लकड़ी भी आती है आपकी, इसमें लकड़ी से फर्नीचर बनता है कि नहीं, तो वो सारे आपके ऐसे ही लोहा आ जाएगा, जितनी भी धातुएं होती हैं सारी इसी में आ जाती हैं, ठीक है। लोहा वगैरह ये सब है। एग्जाम्पल देखिए, सह सुवर्णस्य हारम, तो हार किससे बना है, सोने से बना है, ठीक है। तो ये जो सोना होगा ये क्या हो जाएगा, द्रव्यवाचक संज्ञा हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट है भाववाचक संज्ञा। तो भाववाचक संज्ञा में क्या होता है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं इसे, जिस संज्ञा शब्द से किसी के गुण, दोष, दशा, स्वभाव, इन सब का बोध हो, ठीक है। व्यक्तियों के गुण का बोध हो या उनके किसी दोष का पता चलता हो, उनकी अवस्था जैसे बुढ़ापा है, जवानी है, क्या है, ठीक है। ऐसे दशा, अमीरी गरीबी जिसे बोलती हैं, ठीक है। तो ये अमीरी गरीबी जो शब्द होंगे ना, ये सारे भाववाचक संज्ञा कहलाएंगे, ठीक है। प्रेम भाव है एक, ठीक है। क्रोध भाव है। ममत्व तो अपनापन बोलते हैं इसे हिंदी में, ठीक है। आलस्य तो समझ ही आ रहा होगा, आलस्यपन। अगर आलसी बोल देंगे तो आलसी व्यक्ति होता है कोई ना कोई, ठीक है। कर्तव्य, कर्तव्य भी भाव है। वात्सल्य, जो माता का स्नेह होता है अपने बच्चे की तरफ, उसको वात्सल्य भाव बोलते हैं, ठीक है। भोक्तुम होता है जीवन का आनंद, जो आनंद होता है ना उसको बोलते हैं भोक्तुम। मधुर तो मीठा है ही, ठीक है। तो ये सब आपकी भाववाचक संज्ञाएं कहलाती हैं, जिनसे किसी व्यक्ति के गुण, दोष, दशा, अवस्था, नेचर, इन सब का पता चले तो वही भाववाचक संज्ञा होती हैं, ठीक है। इनका अब क्वेश्चन कैसे आता है, तो क्वेश्चन आपसे सीधा सीधा ये आ सकता है सिंपल कि संज्ञा किसे कहते हैं, ठीक है, संज्ञा के भेद क्या होते हैं, ऐसे क्वेश्चन आएगा अगर आएगा तो, ठीक है। वहाँ छांटने को नहीं देता कि कौन से संज्ञा है कौन से नहीं है। फिर आपका आता है क्वेश्चन विभक्तियों से कि जैसे राम शब्द संज्ञा है, इसका आप प्रथमा विभक्ति में रूप लिखिए, तो ये सब क्वेश्चन आते हैं। तो फिर इसके लिए हमें धीरे धीरे आगे बढ़ना पड़ेगा। जब विभक्ति वाला आएगा टॉपिक तो वहाँ पर आपको विभक्तियाँ क्लियर हो जाएंगी।
नेक्स्ट जो संज्ञा के भेद है वो इनके अंतिम वर्ण के अनुसार इन्हें बांट दिया है। स्वरांत यानी कि जिनका स्वर से अंत हो रहा हो उन्हें स्वरांत संज्ञा शब्द बोलते हैं, और जिनका व्यंजन से अंत होगा उन्हें व्यंजनांत संज्ञा शब्द बोलते हैं। समझ में नहीं आई ये बात? तो इसको देखिए, जैसे राम हो गया और बालक हो गया, ठीक है, तो बालक का पे तो अंत नहीं हो रहा है, अगर इसको हम तोड़ेंगे तो ये का प्लस आ निकलेगा, ठीक है, तो इसका जो अंतिम वर्ड है वो आ है, ठीक। तो आ क्या होता है हमारा स्वर, स्वर सभी जानते हैं ना, आ ई उ रिरी लिरी, ये सब हिंदी वो Sanskrit में आपका रिरी भी है और लिरी भी होता है, ठीक है, ये दोनों आपके स्वर होते हैं, ठीक। तो रा आप आ से अंत हो रहा है इसका, तो ये अकारांत हो जाएगा पुल्लिंग का, ठीक है, राम और बालक पुल्लिंग है। लता और रमा ये स्त्रीलिंग है और इनका अंत किससे हो रहा है, बड़े आ से। अगर मैं इसको तोड़ूं रमा को, तो इसके माँ को अगर तोड़ें तो माँ प्लस आ निकलेगा, ठीक है, तो ये आ से अंत हो रहा है इसलिए आकारांत हो जाएगा ये, ठीक है। हरि और मुनि का अंत हो रहा है छोटी ई की मात्रा से, तो ये इकारांत शब्द है। नदी का अंत हो रहा है ईकारांत से, तो ये ईकारांत हो जाएंगे, ठीक है। भानु और गुरु उकारांत है। पितृ ऋकारांत पुल्लिंग है, और अगर हम मातृ शब्द लिख दें तो ये भी ऋकारांत है, लेकिन ये स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा। स्त्रीलिंग पुल्लिंग क्या होते हैं ये डिटेल में पढ़ेंगे, अभी सिर्फ इतना समझ लीजिए, जिनसे पुरुष का बोध होता है वो होते हैं पुल्लिंग, और जिनसे स्त्री का बोध होता है वो है स्त्रीलिंग, ठीक है। तो देखिए नदी, नदी स्त्री बोध होता है, नदियाँ जितनी भी होती हैं सब स्त्रीलिंग में ही आती हैं, ठीक है। हरि पुल्लिंग होता है, मुनि, ये जो मुनि महात्मा घूमते रहते हैं ना ये वही हैं, ठीक है। लता नाम है लड़की का, तो ये स्त्रीलिंग सीधी सी बात है, ठीक है। पितृ पिता है तो पुल्लिंग है ही, मातृ माता है तो माता तो स्त्रीलिंग होती है, ठीक है। तो ये स्वरांत का मतलब हुआ कि जिनका स्वर से अंत होगा। जितने भी आपको यहाँ पे वर्ड लिखे हैं सबका अंतिम वर्ड अगर आप देखेंगे तो वो स्वर ही निकल के आएगा। भानु का अगर हम तोड़ेंगे तो ना को अगर हम तोड़ना चाहें, इसका विच्छेद करेंगे तो निकलेगा ना प्लस उ, छोटा उ, ठीक है। देख लीजिए, अगर राम से ही तोड़ना स्टार्ट करते हैं, राम को अगर हम वर्ण विच्छेद करें राम का, तो रा हलंतम प्लस आ फिर प्लस मा हलंतम और प्लस आ, इस तरीके से वर्ण विच्छेद होता है, पढ़ा होगा सभी ने। तो अगर हम वर्ण विच्छेद करेंगे तो जो अंतिम वर्ण निकल के आएगा इन सभी का, वो अंतिम वर्ण स्वर निकल के आएगा।
ठीक है, मातृका भी अगर तोड़ना चाहें तो मातृका देख लीजिए, हलंतम मा प्लस आ प्लस हलंतम ता और प्लस रिरी। ठीक है, रिरी की मात्रा होती है ये। ठीक है, अगर नीचे मात्रा ये लगती है ना, ये इस तरीके से जो रा का साउंड करती है तो ये रिरी की मात्रा होती है, जैसे पृथ्वी में लगती है ये। ठीक है, तो इसको रा का जो ये निकलता है ना ये ये तो पृथ्वी पढ़ते हैं, रिरी की मात्रा आती है। ठीक है, तो यहाँ पे रिरी ये स्वर होता है आपका। ठीक है, अब व्यंजनांत संज्ञा शब्द कौन से होते हैं? जिनका अंतिम वर्ण व्यंजन होगा, यानी कि अंतिम वर्ण हमेशा हलंतम मिलेगा। ठीक है, हलंतम मिल रहा है, ये हलंत का साइन होता है जो नीचे ऐसे लगी होती है, अगर हलंतम मिल रहा है तो वही जो शब्द है आपका संज्ञा शब्द वो हो जाएगा व्यंजनांत संज्ञा शब्द। ठीक है, तो राजन शब्द क्या है? नकारांत, मतलब ना से अंत हो रहा है ना इसका, तो ये है आपका नकारांत। जब इसके रूप चलते हैं प्रथमा विभक्ति वगैरह में तो वहाँ पे आपका चलता है राजा राजानो राजा ऐसे करके। ठीक है, तो आपके ये रूप अलग चलेगा, लेकिन जो उसका मूल शब्द है वो उसका होता है राजन। ठीक है, ऐसी वाच है जो चकारांत इसको, और ऐसी आत्मन भी मिल जाएगा आपको, आत्मन। ठीक है, इसका अंतिम वर्ड भी क्या है? ना है, तो ये नकारांत है। ठीक है, वाच हो गया चकारांत। मनस मन होता है, विद्वस विद्वान वाला विद्वस होता है, ये सकारांत होता है, इसका अंतिम वर्ड सा है, इसके रूप चलेंगे विद्वान विद्वासो इस टाइप से। ठीक है, रूप क्या होते हैं ये सब आगे जब संज्ञा के रूप बताएंगे आपको रामः रामो, तो वहाँ पर आपको ये पता चलेगा। ऐसे एक और होता है चंद्रमस, चंद्रमा होता है वो, लेकिन उसका जो मूल शब्द होता है उसको चंद्रमस, तो ये भी सकारांत होता है आपका। ठीक है, तकारांत में जगत होता है। ऐसे ही एक आपको भगवत, भगवान जो होते हैं ना वो, उसका मूल शब्द होता है भगवत, रूप इनके चलेंगे भगवान भगवंतो ऐसे करके। ठीक है, वो आज की क्लास में बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम सर्वनाम पढ़ेंगे। ठीक है, उसके बाद लिंग वचन ये सब हमें कंप्लीट करना है। तो please subscribe my channel and thanks for watching. Bye bye, take care.